सब्सक्राइब करना कैसे यहां पर लेके आए हैं तो चले स्क्रीन पर क्लियर आपको दिख रहा होगा तो एक बार हम को सब्सक्राइब करेंगे क्या क्या एक डेटा गीवन है यह आप लोगं को मालूम होना बहुत जोरी होता है ठीक है तो अधारिस्टर इज़ा क्या है तब क्सल्ग मतलब क्या पता है एकम वहाँ पेंपरेचर जो केस इपक्का शंब यह कुई करते हैं और आप on a heat sink and carries an average current of 60 ampere, average current of 60 ampere in a single phase bridge circuit, single phase bridge circuit है, right, bridge circuit मतलब पता, आपको full converter है, यहाँ पे, ठीक, now, at this current, the power dissipated is 100 watt, power कितना dissipate हो रहाँ हो रहाँ पे, 100 watt, तो PD कितना दिया, question में, थापका 100 watt, is the maximum case temperature, maximum case temperature is not to exceed 70 degrees Celsius, so question को धियां से रिट करेंगे, ठीक है, maximum case temperature is not to exceed 70 degrees Celsius, right, and an ambient temperature of 40 degrees Celsius, ambient temperature of कितना धियां पे, 40 degrees Celsius, the thermal, ठीक है, the thermal resistance of the thermal resistance of the thermal resistance of the heat sink, including that, including that, ठीक है, of case to heat sink in degree Celsius per watt, मतलब निकालना क्या है, आपको थर्मा resistance निकालना है, किसके बीच से heat sink, including that, case to heat sink, case to heat sink, तो यहाँ पे, निकालना क्या है, the thermal resistance of the heat sink, including that of case to heat sink, case to heat sink, case to heat sink, मतलब वो ambient पे जाता आपका, आपको find क्या करना, आपको यह मालूम होना चीज़, तो आपको find जो करना है, वो आपका है, theta, right, theta, case to ambient, मतलब theta c a, आपको find करना है, right, अब देखिए, क्या क्या चीज़, question में given है, question में क्या क्या चीज़, अपने को given है, तो वो हम यहाँ पे note करते हैं, तो given that, ध्याँस देखेंगे सभी कोई, right, given that, question में अपने को जो दिया, parameter उसको देख लेते हैं, right, तो पहला चीज़ क्या दिया, question में आपको यहाँ पे, ठीक है, average current, कित तरीक है, average current, तो आप लेख सकते हैं, पेट यहाँ पे, average current, right, average current, कितना दिया है, यहाँ पे, average current, 60 ampere, average current कितना दिया है, यहाँ पे, 60 ampere, is average current, now, power dissipated, क्या लिखा, question में आपका, वहाँ पे, power dissipated, power dissipated, पावर डेसिपेटेड कितना दिया आपका पीडी के वेल्व कितनी दिया वहां पे थाउसेंड वाट यह आपका पीडी दिया कोश्चन में अपरीट करेंगा देखे ध्यान से सभी कोई ना यहां पे अब 70 डिग्री अपको 100 वाट यहां पे दे दिया हुआ है राइट अब आ सबसे पहले का लेखा लेकिन के अंदर जो रहेगा वह अपका से चैश्चन होगा राइट और यह आपका जंसन होगा यह क्या होगा जंसन होगा जंसन तो इस टार्ट कहां से करेंगे तो यहां पर करेंगे तो यह आपका दूसर डूसर डूसर तर्मिनल यहां पर हैं ठीक है अब तीनों का दर आपका करेंगे तो लाइक दिस आपका यहां पर आपको मालूम है सबसे पहला क्या होगा सबसे पहला क्या होगा तो सबसे पहला क्या होगा यहां पर आपका जंसन जंसन के बाद मैं बताया था आपका केस तो यहां पर केस टेंपरिचर होगा और इसको नाम क्या होगा ठीटा है आपका ठीटा जेसी और ये आपका ठीटा सी ए और ये क्या होगे आपका यहाँ पे ठीटा सी ए तो ये आपका जेसी हो गया और ये आपका ठीटा सी ए हो गया हमको फाइंड क्या करना है केस्टू आपका केस्टू एंबियंट हमको फाइंड वही करना है case 2m b N अगर आप आगे देखेंगे तो यहां पर देख सकते हैं यहांपकर क्या होगा यहां पे पावर होगा रय्ट का अगर प्रीट को देखेंगे तो थीटा सी मानस ठीटा एपन अगर रजिस्ट्रेज़ देखेंगे तो ठीटा टीटिग्री तो च्थटो ट्या होगा यहां पे टीटा सी- मैन्स-फस्थ्टु पावर पावर्स्थ पीडी अहां पी और आपने बोला है कि जंशन के बिर्क टित नाग तो एक सीड सेवांटी डिग्री सेल्सिर्य Immediately गृटी ड़ीटीरी सेल्सियस माइनास फूर्टी डिग्री ऐस्यास डिवाईड बाइट टिटर सी ईपरस्टू पीडिय कितना यहां ट्रीट अपको यहां पे उसको आप वो सकते हैं यह आपका पॉइंट त्री डिग्री सेल्सियर पर वाट तो ठीटा सी एक वैली कितने आई आई आपकी सब्सक्राइब करना तो सब्सक्राइब करना है और कैसे उसको अटेम्ट करना है तो यह फोगा को से नंबर वन होगे हमारा ठीक है करने